सुप्रभात प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज के कहानी सत्र में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उसका शीर्षक है केले के गुच्छे। बच्चों, आप में से केला बहुत से लोगों का मनपसंद फल होगा, लेकिन क्या कभी ऐसा हुआ है कि बहुत सारे केले खाने के बाद केले को देखकर आपका मन उब गया हो या बिल्कुल भी केला खाने की इच्छा ना हो? यह कहानी भी कुछ ऐसी ही है। यह कहानी लिखी है नोनी ने, इसके चित्र बनाए हैं एंजी और उपेश ने और इसका हिंदी अनुवाद किया है आशीष तिवारी ने। तो चलिए पढ़ते हैं कहानी केले के गुच्छे। यह कहानी श्रृंगेरी श्रीनिवास के खेतों में बढ़िया और मीठे केलों के बारे में है, पर कोई उन्हें खाना नहीं चाहता था। इस मीठी कहानी को पढ़कर चलिए पता लगाएं कि श्रृंगेरी ने केलों का क्या किया। श्रृंगेरी श्रीनिवास के लिए यह बहुत बुरा दिन था। उनके खेत में उगे हुए मीठे और पके हुए केले कोई नहीं लेना चाहता था, ना तो उनका परिवार, ना ही उनके पड़ोसी, ना ही उनके दोस्त और ना ही व्यापारी जो केलों को दूर बाजारों में बेच सकते थे, ना ही उनकी गायें। शुक्रिया, मगर नहीं चाहिए, सबने कहा। केले तो बहुत मीठे हैं, मगर हम हद से ज़्यादा खा चुके हैं। नहीं नहीं, इससे ज़्यादा हम नहीं खा सकते। ऐसा कहकर अक्सर उनके केले वापस लौटा देते थे सभी। बेचारे श्रृंगेरी श्रीनिवास। खेतों में खूब केले हुए हैं, मगर वे इनका करेंगे क्या? उन्होंने डोदुरु किसान केंद्र की मदद लेने का फैसला किया। किसान केंद्र वो जगह है जो किसानों की मुफ्त में मदद करती है। केंद्र एक ऐसी जगह है जो उनके गांव से सटे हुए कस्बे में स्थित थी। केलों की सबसे शानदार फसल लेकर वो निकल पड़े। यकीनन वहाँ उन्हें कोई तो सही रास्ता बतलाएगा कि इन केलों का क्या किया जाए। कुछ दिनों बाद श्रृंगेरी श्रीनिवास घर वापस लौटे। बहुत खुश नजर आ रहे थे। लौटकर उन्होंने अपने खेतों में फिर से केलों की खेती शुरू कर दी, मगर इस बार उन्होंने पहले की तरह किसी को केले नहीं बांटे।
ना ही अपने परिवार को, ना ही अपने पड़ोसियों को, ना ही अपने दोस्तों को, ना ही उन व्यापारियों को जो ये केले दूर बाजारों में बेच सकते थे, और तो और अपनी गायों को भी नहीं। सब सोच में पड़ गए, आखिर ये केले के गुच्छे जा कहाँ रहे हैं। एक दिन पड़ोसी शिवन्ना ने बहुत बड़ी पूजा आयोजित की। पुजारी ने कहा कि भगवान के भोग के लिए तो 108 केलों की ज़रूरत है। शिवन्ना दौड़ा दौड़ा श्रृंगेरी श्रीनिवास के पास पहुंचा। क्यों गया होगा भला? हम्म, बिल्कुल सही जवाब। पुजारी जी ने केले जो मांगे थे और केले की खेती तो श्रृंगेरी श्रीनिवास करते थे। पिछली बार मना करने के लिए आपसे माफ़ी चाहता हूँ, मगर आज मुझे 108 पके हुए केलों की ज़रूरत है। क्या आप मेरी मदद करेंगे? शिवन्ना ने पूछा। श्रृंगेरी श्रीनिवास ने कहा, हम्म, देखो मेरे खेतों में कटाई हो गई है, सोचना पड़ेगा कि मैं कैसे मदद कर सकता हूँ। फ़िलहाल आप पूजा शुरू कीजिए, मैं ज़रूर आऊँगा। पूजा शुरू हुई। शामिल होने के लिए गांव के सारे लोग आए। पंडित जी ने मंत्र पढ़ना शुरू किया और जल्दी ही वह समय आया जब केलों का भोग लगना था। ठीक उसी समय श्रृंगेरी श्रीनिवास भी पहुँचे और उनके हाथ में एक बड़ा सा थैला था। उन्होंने बड़ी सावधानी से थैले में से सत्ताईस पुड़िया निकाली और उन्हें हवन की वेदी के चारों ओर सजा दिया। हर पुड़िया केले के पत्तों में लिपटी हुई थी और उस पर लिखा था, उत्तम गुणवत्ता से बना केले का हलवा, एस एस फार्म्स की ओर से। श्रृंगेरी श्रीनिवास ने एक पुड़िया पंडित जी को दी। हर पुड़िया में चार केलों का भुरता भरा है। कुल मिलाकर सत्ताईस पुड़िया हैं। तो ये रहे आपके 108 पके हुए केले। पंडित जी इतने हैरान हुए कि मंत्र पढ़ना ही भूल गए और सन्नाटे के बीच एक बच्चे की <laughs> हंसी छूट गई। देखते ही देखते सारा गांव हंसने लगा, तालियां बजाने लगा। अब हमें पता चल गया कि श्रृंगेरी श्रीनिवास जो केले उगा रहे थे वो कहाँ जा रहे थे।
बच्चों, क्या तुम्हें पता है केला शब्द बनाना जिसे इंग्लिश में कहा जाता है, यह अरबी भाषा के शब्द से आया है जिसका अर्थ है उंगली यानी कि फिंगर। और क्या आप जानते हैं, भारत पूरे विश्व में केले उगाने वाला सबसे बड़ा देश है और केले की लगभग 120 तरह की किस्में यहाँ उगाई जाती हैं। आप जो केला खाते हैं तो लगभग उसका स्वाद एक ही जैसा होता है रोज़ रोज़। कभी आपने सोचा था कि केले भी लगभग 1120 तरह की किस्मों के हो सकते हैं? नहीं ना? कितना रोचक तथ्य है ये केले के बारे में। और बताऊं, जो केला है उसके अंदर बहुत अधिक मात्रा में पोषक तत्व होते हैं और यह आप विद्यार्थियों को बहुत ही चुस्त बनाता है। और तो और हमारी भारतीय मिठाइयों में न जाने कितने तरह से कितने रूपों में केले का प्रयोग होता है। जैसे कि बनाना पायसम, केले का पायसम जो केरला में बनाया जाता है, कर्नाटका में भी बनाया जाता है। केले का हलवा, रवा केला, गुड़ मिठाई। और आप बता सकते हैं कुछ और ऐसी चीज़ें जो केले से बनाई जाती हैं? तो है ना कितनी मज़ेदार बात। चलिए, आपको यह कहानी अगर अच्छी लगी हो तो एक थम्स अप भेजना और लाइक करना। धन्यवाद बच्चों।